सभी मित्रों को नमस्कार साथियों, स्वागत है। और आप तो वाकई आप लोगों को कॉन्फिडेंस आ गए जिस तरीके सेकंड ग्रेड साथियों हमने कवर किया है। डिक्टो सवाल, शुरू वीडियो में से सवाल साथियों, जैसे बताए वैसे सवाल, तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ा होगा साथियों। और फिर से हमारा मिशन शुरू हुआ, रुकने वाला नहीं है, चाहे आपका रीट हो, चाहे सीईटी हो, चाहे ईओ हो, चाहे आरओ हो साथियों, रुकने वाला मिशन नहीं है। टॉपर देना तय हुआ है, टॉपर दे के रहेंगे साथियों। ये देखिए आप लोग राजस्थान के प्रमुख आप लोगों के संत संप्रदाय। अब हमें क्या करना है, बिल्कुल शॉर्टकट में बात करेंगे साथियों हम लोग, और मात्र आपके चार घंटे का टॉपिक है उसे मात्र मैं मुश्किल से आठ से दस मिनट में लेके आ रहा हूं। देखिए मित्रों, यहां हमने एक तरफ संप्रदाय का नाम दिया है और एक तरफ आपके प्रवर्तक कि उनको संस्थापक कौन है, उनकी प्रमुख पीठ कहाँ है, मैंने बात की। सबसे पहले साथियों जसनाथ जी की बात कर रहे हैं। देखो जसनाथ जी का जो मूल नाम था वे था जसवंत। जसनाथ जी का मूल नाम क्या था? जसवंत। एक तो ये बात आपको इंपॉर्टेंट ध्यान रखनी है, ठीक है, जसवंत सर मूल नाम था। दूसरा आपको पता है साथियों कि ये जसनाथ जी संप्रदाय हो गया, प्रवर्तक जसनाथ जी हो गए, और कतरे सर बीकानेर में साथियों इनका प्रधान पीठ है। इंपॉर्टेंट बनता है कि यहां एक नृत्य होता है मित्रों, उस नृत्य को कहते हैं हम लोग अग्नि नृत्य, और ये अग्नि नृत्य के बोल होते हैं फत्ते फत्ते। वे ही साथियों आप लोगों के जसनाथ जी हैं जिनके नियम होते हैं, नियमों की संख्या है वे छत्तीस है। नियमों की संख्या कितनी है? छत्तीस। तो नियमों की संख्या कितनी हो गई? छत्तीस नियम। बस जसनाथ जी हमारे पूरे साथियों। विष्णुही संप्रदाय की बात करें, विष्णुही संप्रदाय के संस्थापक जाम्भोजी है। जाम्भोजी और साथियों प्रधान पीठ का है मुकाम बीकानेर। आप तीन स्थल ध्यान रखेंगे। एक ध्यान रखेंगे साथियों पीपासर। ये जो पीपासर है नागौर में है, यहाँ जाम्भोजी का जन्म हुआ। एक साथियों आप लोगों के समराथल है, समराथल, समराथल पड़ता है बीकानेर में, जहां धोक धोरा नामक स्थान है। कौन सा है? धोक धोरा नामक स्थान। वहां साथियों इन्होंने विष्णोही संप्रदाय की स्थापना की। जाम्भोजी का मूल नाम था, ध्यान रखना साथियों आप लोग मूल नाम की बात करें तो आप लोगों से धनराज था, और इनका जन्म हुआ साथियों चौदह सौ इक्यावन में। चौदह सौ इक्यावन में जन्म हुआ और चौदह सौ पिचासी में हम लोग कहेंगे विष्णोही संप्रदाय की स्थापना की। बीस प्लस नौ साथियों पर्यावरण संरक्षण के लिए जाने जाते हैं, बहुत प्रसिद्ध सर रहे संप्रदाय रहा है साथियों, और क्यों नहीं रहेगा। देखिए हमारी बहन देखिए, विष्णोही समाज की बेटी देखिए साथियों, अमृता देवी ने वृक्षों के बलिदान के लिए साथियों आसपास के गांव सभी लोगों ने वहां बलिदान दिया वृक्षों की रक्षा के लिए। तो नमन करते हैं साथियों ऐसे संप्रदाय को हम लोग। तो विष्णोही संप्रदाय हो गया साथियों, मुकाम बीकानेर, तीन ध्यान रखना था, ठीक है। आगे बात करते हैं दादू पंथ। दादू जी साथियों, दादू देव पंथ के संस्थापक दादू दयाल हो गए, नारायणा जयपुर में हो गए साथियों। अब देखना इनका जो जन्म हुआ, जो जन्म हुआ अहमदाबाद गुजरात में। अहमदाबाद गुजरात से साथियों राजस्थान आए, और राजस्थान ने इन्होंने जो उपदेश दिए, अपने उपदेश सर्वप्रथम कहाँ दिए? सांभर। तत्कालीन ढूंढाड़ में घूमते रहे साथियों, और आखिरकार नारायण, हम कहेंगे दादू दयाल जी नारायण नारायण करते हुए जयपुर में छोड़ गए। दादू दयाल जी नारायण नारायण करते हुए जयपुर में छोड़ गए, प्रधान पीठ वहां। इनके साथियों सबसे बड़े पुत्र थे, दत्तक पुत्र थे वे गरीबदास। गरीबदास इनकी गद्दी पर बैठे साथियों। आपको पता है कुल मिला के एक सौ बावन शिष्य थे, बावन मुख्य, उन्हें बावन स्तंभ कहते हैं और सौ को साथियों हम एकांतवासी कहते थे, भी ध्यान रखें आप लोग। फाल्गुन माह शुक्ला, आपके ध्यान रखें साथियों, अष्टमी को उनका मेला लगता है। दादू जी के उपदेश हैं, वे सब ढूंढाड़ी भाषा में है। दादू वाणी जानते हो साथियों, काया वेली भी आपको पता होना चाहिए। और अकबर से इनकी मुलाकात हुई, अकबर इनसे प्रभावित हुए फतेहपुर सीकरी में और गौ हत्या पर रोक लगाई। ये साथियों दादू दयाल जी की थोड़ी सी कहानी आप लोग ध्यान रखेंगे। लालदासी, देखिए लालदासी साथियों अलवर के रहने वाले और मेव जाति से थे, मेव जाति से थे, लकड़ियां काटते थे। हम कहते हैं समदा को चांद जैसा लाल मिला तो गदगद हो गई। समदा को, मां का नाम समदा, चांद जैसा लाल मिला तो चांद मल साथियों पिता का नाम, लाल मिला लालदासी, गदगद हो गई, गुरु का नाम गदन चिश्ती। साथियों तीन स्थान ध्यान रखना है। नंबर एक, एक स्थान है इनका धूली धू गांव। मित्रों ये धूली धू गांव है, धुले गांव नहीं है। धूली धू गांव जो कि आप लोगों के अलवर में यहाँ जन्म हुआ साथियों। नंगला जहाज भरतपुर में पड़ता है, वहां इनका निधन हुआ साथियों। और शेरपुरा अलवर में इनकी क्या है आप लोगों के प्रधान पीठ है। आपके जो शाहजहां के उत्तराधिकारी संघर्ष होगा साथियों दारा सिंह और औरंगजेब के बीच, उसकी भविष्यवाणी इन्होंने की थी, आपको ध्यान रखना। और भविष्यवाणी साबित हुई, क्यों नहीं होगी साहब, अलवर के है ना, तो अलवर तो खास है, ठीक है। तो आप लोग कहेंगे शेरपुरा अलवर, माफी चाहूंगा बुरा लगा हो तो, ठीक है। तो हम लोग बात करें चरणदासी। मित्रों चरणदासी संप्रदाय संस्थापक चरणदासी हो गए। अब ये ध्यान रखना दादू दयाल जी का अपोजिट है। दादू दयाल जी रहने वाले कहाँ के थे? गुजरात के। जन्म गुजरात में हुआ, साबरमती नदी में संदूक में बहते हुए मिले थे पंद्रह सौ चौवालीस में। ये प्रधान पीठ जयपुर में हो गई। ये साथियों रहने वाले डेरा अलवर के, कहाँ के? डेरा अलवर के। डेरा अलवर में साथियों इनका जन्म हुआ। और ध्यान रखना आप लोगों के प्रधान पीठ कहाँ है? दिल्ली में। यह इंपॉर्टेंट ये बनता है साथियों कि इनका शिष्य है जिनका नाम मैं पहले बता चुका हूं, सहजोबाई और दयाबाई। सहजोबाई, दयाबाई, ये इन्हीं के शिष्य हैं आप लोगों के चरणदास जी की। चरणदास जी ने साथियों नादिर शाह का जो आक्रमण हुआ भारत में उसकी भविष्यवाणी की थी, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। क्लियर? ओके। चरणदास जी हो गए हमारे निर्गुण और सगुणी दोनों प्रकार का संप्रदाय है। साथियों सहजोबाई ने सहज प्रकाश, सोलह तिथि और शब्दवाणी लिखी। दया ने दया बोध और विनय मालिका लिखी। दया का बोध वही करेगा जो विनय का मालिक हो। ये साथियों चरणदास जी की रचना है। राम स्नेही संप्रदाय के संस्थापक रामचरण जी साथियों, जिनका मूल नाम रामकिशन है। और प्रधान पीठ कहाँ है? शाहपुरा भीलवाड़ा में। प्रधान पीठ कहाँ है? शाहपुरा भीलवाड़ा में। और यहाँ उपपीठ बराबर पूछता है साथियों, मैंने हमेशा कहा है आप लोगों से, ये रैण है, ये आप लोगों के नागौर में है साथियों, और इसके संस्थापक कौन है? दरियाव जी हैं। ये इनकी पीठ है यहाँ। दूसरी खेड़ापा है और ये खेड़ापा जोधपुर में है, इसके संस्थापक रामदास जी है। सवाल पूछता है, हमेशा सवाल आता है। और तीसरा है साथियों सिंगथल, सिंगथल है बीकानेर में, और इसकी प्रधान पीठ के जो संस्थापक है वे ध्यान रखना हरि रामदास जी। और हरि रामदास जी बड़े हैं, सिंगथल बड़ा है, रामदास छोटा है, खेड़ापा छोटा है। निशानी रखना, हरि बड़े के साथ बड़ा, छोटे के साथ छोटा, रामदास तो खेड़ापा, हरि रामदास सिंगथल। और निशानी किसका है साथियों? इनका, ये ध्यान रखें आप लोग, ठीक है।
मेला शाहपुरा भीलवाड़ा में लगता है, इसे साथियों हम लोग फुलडोल मेला कहते हैं। क्या कहते हैं? फुलडोल मेला। फुलडोल मेला इसे ही कहते हैं। आपको त्योहारों में करवा रखा है। चैत्र कृष्ण महा एकम से पंचम आपके साथियों इनका मेला लगता है। निरंजनी संप्रदाय हरिदासी हैं, नागौर के रहने वाले हैं साथियों। गुदड़ संप्रदाय संत दासी हैं, दातरा भीलवाड़ा में इनकी प्रधान पीठ है। नवलदासी नवलदासी हैं, नवलदासी रहने वाले नागौर के हैं, लेकिन प्रधान पीठ जोधपुर में है। इनके ग्रंथ का नाम है नवलेश्वर अनुभव वाणी, जो कि नाम से ही पता लग रहा है। ठीक है, क्लियर हुआ। गुदड़ संत दास, संत लोग हैं, गुदड़ी वस्त्र इस्तेमाल करते हैं और गुदड़ी दातरा से काट के बनाते हैं, ऐसे आप लोग ध्यान रखेंगे। ओके, कोई क्लियर? कोई दिक्कत आपको? मेरी सब दिक्कत नहीं होना चाहिए, और दिक्कत होगा भी क्यों, भाई खड़ा है ना आपका। लाइक करना है मित्रों, भाई को हौसला देना है। वाकई आपको पसंद आए तो लाइक तो कर सकते हो, एक आदमी को हौसला बढ़ा सकते हो साथी आप लोग। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आगे बात करें अब साथियों हमारे पास निष्कलंक संप्रदाय। देखो निष्कलंक संप्रदाय का संस्थापक संत मावजी है, और संत मावजी ने जो साथियों ग्रंथ लिखा उसका नाम चोपड़ा है। वैसे चोपड़ा एक झील है, चोपड़ा एक हस्तकला भी है। और ये जो है साथियों वे कहाँ के रहने वाले? डूंगरपुर बांसवाड़ा के। और डूंगरपुर बांसवाड़ा में कौन सी बोलेंगे? बागड़ी। तो ध्यान रखना, बागड़ी बोली में इन्होंने अपने उपदेश दिए हैं। साबला गांव डूंगर में इनकी प्रधान पीठ है। निम्बार्क संप्रदाय साथियों, आचार्य निम्बार्काचार्य हैं और राजस्थान में सलेमाबाद अजमेर में, और नदी है सलेमाबाद अजमेर में रूपनगढ़ नदी। नदी कौन सी है? रूपनगढ़ नदी। और रूपनगढ़ नदी के किनारे साथियों ये इनका है। और सीकर के हैं परशुराम जी, जो कि छत्तीसवें निम्बार्काचार्य, ये साथियों आपके सलेमाबाद पीठ के संस्थापक हैं। वल्लभ संप्रदाय साथियों आपके भगवान कृष्ण की पूजा होती है, बाल रूप की पूजा होती है, बालक अणु होता है, छोटा होता है तो अणुभाष्य इनकी रचना हो गई साथियों। वल्लभाचार्य हैं और इनके पुत्र विट्ठलनाथ जी, उन्होंने इसको आगे बढ़ाया। राजस्थान में साथियों इसकी स्थापना हुई सियाड़ गांव में हुई। कहां हुई? सियाड़ गांव में। राजस्थान में स्थापना कहां होती है? सियाड़ गांव में। और राजस्थान में संस्थापक कौन है साथियों? ध्यान रखना, मेवाड़ के महाराणा राज सिंह है। वे मेवाड़ के महाराणा राज सिंह साथियों जो दामोदर गोविंद जो गोवर्धन पर्वत से श्रीनाथ जी की मूर्ति को लाते हैं, क्योंकि औरंगजेब उन मूर्ति को तुड़वाना चाहता है साथियों, उन दोनों पुजारी यहां से लेके आते हैं और उनका मूर्तियों का स्थापना होती है श्रीनाथ द्वारा राजसमंद में। दिन में आठ बार पूजा होती है साथियों। हम लोग यहाँ दर्शन को झांकी बोलते हैं, ज्ञान को पुष्टि बोलते हैं और मंदिर को साथियों हवेली कहते हैं, ये ध्यान रखें। परनामी संप्रदाय है, आपके संस्थापक प्राणनाथ जी हो गए। मूलतः प्रधान पीठ कहाँ हो गए? पन्ना एमपी में। पन्ना मध्य प्रदेश यानी पन्ना एमपी में क्या हो गए प्रधान पीठ। रहने वाले कहाँ के थे आप लोग कहेंगे जामनगर गुजरात के। आपके सर पर राजस्थान में क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि साथियों आदर्श नगर पड़ता है जयपुर में, वहां इनको मानने वाले लोग रहते हैं और इनकी रचना है कुजलम स्वरूप, ये ध्यान रखेंगे आप लोग। अलख्य संप्रदाय इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, अलखदास मत कर देना, स्वामी लालगिरी है। और स्वामी लालगिरी कहाँ के रहने वाले हैं? चूरू के। और लेकिन प्रधान पीठ कहाँ है? बीकानेर में। लालगिरी चूरू से चले अलख जगाई बीकानेर में, लालगिरी चूरू से चले अलग जगह बीकानेर में। और इनकी रचना है कुंडली और साथियों और अलख स्तुति प्रकाश। भोरा संप्रदाय पीर फखरुद्दीन है गलियाकोट डूंगरपुर में, लेकिन भोरा छतरी पूछे तो साथियों कैला देवी का मंदिर करौली में। ठीक है, लगा लीजिए गड़ी।
दस मिनट हुए और दस मिनट साथियों समस्या खत्म आपकी। तो लगातार सीरीज से बना रहना, नोट्स मंगवा लेना, नोट्स आपके टेलीग्राम पे एमसीक्यू मंगवा लेना। बहुत बड़ा मिशन शुरू करेंगे साथियों, और ये एंटीबायोटिक आपको लगातार मिलती रहेगी। राम राम साहब, धन्यवाद, थैंक यू. और वही बात, घर वालों को राम राम जरूर कह देना। और राम राम में कोई बुरी बात नहीं है, ऐसे आपको लग भी रहा होगा कि ये बार बार अलवर वाला सर है ना, राम राम ही कहते हैं, जोर आता है हमको सुनते हुए। थैंक यू, धन्यवाद।